सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। तो दोस्तों, चंद्र ग्रहण मार्च 2024 का ये पहला चंद्र ग्रहण है जो होली के दिन ही लग रहा है। आपको बता दें तो नोट कर लीजिएगा सही समय, क्योंकि अगर आप गर्भवती महिला हैं तो सावधानी तो रखनी पड़ेगी, क्योंकि ज्योतिषाचार्य में भी बताया गया है कि सूतक लगने ना लगने से कोई मतलब होता नहीं है। लेकिन साल का पहला ग्रहण है और होली के दिन लग रहा है तो नौ विवाहित औरतों को भी इस दिन सावधानी बरतनी पड़ती है। तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा क्योंकि सही जानकारी आपको बताई जाएगी। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। उससे पहले आप जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और आप कहां से इस वीडियो को देख रहे हैं कमेंट कर दीजिए। तो चलिए मेरे दोस्तों शुरू करते हैं। तो साथियों, साल 2024 का पहला ग्रहण जल्द ही लगने वाला है। साल का पहला ग्रहण चंद्र ग्रहण होगा। यह ग्रहण 25 मार्च को लगने वाला है, यानी होली के दिन। दोस्तों, इस चंद्र ग्रहण के समय को लेकर लोगों में काफी आशंका है। तो हम आपको बता दें कि ग्रहण लगने का सही समय 25 मार्च सुबह साढ़े दस बजे से हो रहा है, अर्थात ग्रहण 25 मार्च को सुबह ही लग जाएगा 10 बजे के बाद से और दोपहर 3 बजे तक रहेगा। ऐसे में ये सबसे लंबा ग्रहण होने वाला है और सूतक भी लगने वाला है। तो चंद्र ग्रहण लगने से 9 घंटे पहले सूतक लग जाता है। सूतक काल में मंदिरों के कपाट बंद हो जाते हैं, पूजा अर्चना रोक दी जाती है। हालांकि यह एक उपछाया ग्रहण है जो कन्या राशि में लगेगा। यह ग्रहण भारत में नजर नहीं आने वाला है, लेकिन ग्रहण के दौरान हमें सतर्कता और सावधानी बरतनी चाहिए, ऐसा ज्योतिषाचार्य बताते हैं। इसलिए सावधानी तो रखनी ही पड़ेगी। लेकिन अगर आप एक गर्भवती महिला हैं तो आप जरूर ध्यान दीजिएगा कि ग्रहण के दौरान कुछ भी चीजें ना काटिएगा और ना ही आप कुछ चीजें खाइएगा। दरअसल आपको बता दें, इसका बहुत बुरा असर अपने बच्चों पर पड़ता है, जो पेट में है उन पर इसका असर पड़ता है। तो ग्रहण के दौरान कोई भी नुकीली चीज का इस्तेमाल नहीं करना है और ना कोई चीजें काटनी है। और वही दोस्तों, बहुत सारे लोग कंफ्यूज है कि क्या ग्रहण के दौरान जो साढ़े दस बजे से ग्रहण लग रहा है तो क्या हम होली खेल सकते हैं। तो हम आप बता दें कि आप बिल्कुल खेल सकते हैं, क्योंकि भारत में यह चंद्र ग्रहण नहीं दिख रहा है, इस वजह से आप खेल सकते हैं। लेकिन गर्भवती महिलाओं को सावधानी रखनी पड़ेगी, क्योंकि ज्योतिषाचार्य मानते हैं कि ग्रहण के दौरान चाहे सूर्य देवता हो चाहे चंद्र देवता हो, वो तो खुद संकट में होते हैं। तो इस प्रकार से इंसान भी संकट में होता है, ये तो ज्योतिष का मानना है। लेकिन दोस्तों, आपका क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो दोस्तों, मिलते हैं एक नए वीडियो में। तो प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा और पूरे जोश और हर्षोल्लास के साथ होली का आनंद ले। मेरे साथियों, Sanyasi GK की तरफ से Sanyasi GK के पूरे परिवार को होली की ढेर सारी शुभकामनाएं।